हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master. तो अभी हम बात करने वाले हैं लैंसियर लाइटनिंग और नॉर्थ वेस्ट वॉरियर के बीच में होने वाले Ireland inter provisional ODD cup के पहले मुकाबले की। पिछले साल भी ये कप हुआ था, पिछले साल भी प्लेयर्स यहाँ पर परफॉर्म कर कर गए थे। इस साल ये दोबारा से रिज्यूम हो रहा है और इस साल हम सारी की सारी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। पिछले साल प्लेयर्स ने क्या करा है क्या नहीं करा है वो हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। क्या रहे थे रिजल्ट्स अगर आप उसकी भी बात करोगे तो भैया जो पिछले साल टीम फाइनल में पहुंची थी उसकी अगर हम बात करें कि मतलब आखिरी के दो मुकाबले खेले किसने थे, तो जो हुआ था वो मतलब अगर आप देखो ना लैंसियर के चार मुकाबले हुए थे। मेन बात क्या थी कि कोविड की वजह से कुछ मुकाबले रद्द कर दिए गए थे, कुछ मुकाबले खिलाए गए थे, कुछ नहीं, तो वहाँ पर दिक्कत हो गई थी। बट नॉर्मली क्या हुआ है, लैंसियर की टीम ने सबसे ज़्यादा मुकाबले खेले हैं और अगर आप देखोगे तो सबसे कम जो मुकाबले खेले वो यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट वॉरियर्स की टीम ने खेले हैं। तो वो चीज़ आपको देखकर चलनी है। वैसे नॉर्मली कितने कितने मुकाबले होते हैं? नॉर्मली भैया पाँच पाँच छः छः मुकाबले होते हैं इन प्लेयर्स के, इन टीम्स के पाँच पाँच छः छः मुकाबले होते हैं। बट इस बार इतने मुकाबले नहीं हुए थे, पिछले साल इतने ज़्यादा मुकाबले नहीं हुए थे। बट यहाँ पर मैं आपको सारी की सारी डिटेल बता दूंगा, कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, कौन से नहीं, किन प्लेयर्स के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए, किन प्लेयर्स के ऊपर नहीं। तो चलिए अभी हम यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। उससे पहले अभी तक अगर आपने मुंबई और चेन्नई की वीडियो नहीं देखी, ऊपर आई सेक्शन में जाओ, वीडियो देखो, सारी की सारी डिटेल वहाँ पर प्रोवाइड करवा रखी है। मतलब हर एक प्लेयर की डिटेल है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट मुकाबला है, आपको ही पता है कितना बड़ा मुकाबला है, तो इस वजह से आपको सारी की सारी डिटेल पता होनी चाहिए। अब अगर आप देखोगे मैच पहला है लैंसियर लाइटनिंग और नॉर्थ वेस्ट वॉरियर के बीच में, एक बजे आप एक तारीख तीन पंद्रह पर आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। पेम्ब्रोक क्रिकेट क्लब यहाँ पर डरबिन में मुकाबला होने वाला है। पहला मुकाबला है टूर्नामेंट का। पिछले साल टूर्नामेंट पूरा हुआ ही नहीं था, बीच में बंद करना पड़ गया था इन्हें। अब अगर आप देखो तो कई सारे बड़े नाम हैं इनके पास। जी डॉकरेल आपके पास हैं जो स्पिनर आपके लिए हैं, उसके बाद केविन ओब्राइन, ए बेलबलाइन, उसके बाद अगर आप देखोगे एंडी मैकब्लाइन आपके पास है जो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है। बी रैंकिन आपके पास एक बहुत ही बढ़िया पेसर, आपको पता है कितना बढ़िया पेसर है ये। pitch report की अगर मैं बात करूं तो भैया ये बैट्समैन बॉलर्स को दोनों को असिस्ट करती है। बॉलर्स यहां पर पावर प्ले में ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं, मूवमेंट रहती है, लेटरल मूवमेंट भी आपको देखने को मिलेगी पिच पे। फिर बैटिंग की अगर मैं बात करूं तो बैटिंग पहले करते हुए टीम्स यहाँ से पे दो सौ से ढाई सौ रन बना देती हैं। पिछले साल के भी अगर आप जितने मुकाबले हुए थे उसके अगर आप एवरेज की बात करोगे तो भैया एक मुकाबले में तीन सौ छः भी बने हैं, एक मुकाबले में एक सौ बत्तीस भी बने हैं। और नॉर्थ वेस्ट की टीम ने लैंसियर के खिलाफ ही एक सौ बत्तीस रन करे थे, मतलब लैंसियर की टीम वो आराम से मुकाबला जीत गई थी। बट रन्स वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कम बने हुए थे भैया, एक सौ बत्तीस बत्तीस ओवर्स में बने थे, रेन की वजह से वो मुकाबला छोटा हो गया था। अट्ठाईस सितंबर की बात है ये।
अब अगर आप देखोगे लैंसियर लाइटनिंग पिछले जो चार मुकाबले हुए हैं, पिछले सीजन के stats हैं सारे के सारे, ठीक है। अब अगर आप देखो तो हमारे पास चार मुकाबले खेले, डॉकरेल ने छत्तीस रन की पारी खेली, चौबीस छत्तीस रन टोटल करे, हाईएस्ट स्कोर चौबीस करा, स्ट्राइक रेट अगर आप देखो वन सिक्सटी थ्री, चौका एक, छक्का एक, ओवर बत्तीस करवाए, विकेट चार। जी डॉकरेल आप आराम से ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इसमें आप अगर आप देखो तो भैया अपने ओवर लगभग लगभग कंप्लीट ही करवाए हैं। रोरी एंडर आपके पास है, एक मुकाबले में आठ विकेट चटकाई हैं और आठ ओवर करवाए थे, मैच एक और विकेट ज़ीरो। अब एक चीज़ अगर आप देखो तो पिछले साल रोरी की अगर क्या परफॉर्मेंस रही थी, क्योंकि पिछले साल भी भैया रोरी खेला था, इस टीम के लिए खेला था, बट एंडर की परफॉर्मेंस पिछले साल भी ज़्यादा बढ़िया नहीं रही थी। तो आप अगर ड्रॉप करना चाहते हो एंडर को ड्रॉप कर सकते हो। ए मैकबलाइन आपके पास है, 2019 के बाद 2020 में खेला ही नहीं था। 2019 में इसकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया रही थी, चार मुकाबलों में साढ़े तीन सौ रन, हाईएस्ट स्कोर एक सौ पच्चीस का, एवरेज जो है एटी सेवन की, स्ट्राइक रेट एटी सेवन की। अब अगर आप देखो सौ एक बार करा था, पचास दो बार करे थे, चौके सैंतीस जड़े थे और छक्के यहाँ पर सात जड़े थे। उसके बाद अगर हम बात करें पीटर चेस, चार मुकाबले में ओवर इकतीस, विकेट पाँच और इकोनॉमी जो है चार पॉइंट चौंसठ की है। फिर जे जे गार्थ आपके पास है, लिस्टें करिए क्योंकि पहली बार खेल रहा है ये वाला कप। आठ मुकाबले खेले हैं इसने, ओवर 57, विकेट दो, रन्स 55। अब अगर आप देखोगे हाईएस्ट स्कोर 19 और एवरेज 13 की है। मुझे नहीं लगता भैया इस प्लेयर को प्लेइंग 11 में भी आने का मौका मिलेगा, बट अगर मिल जाता है तो ये शायद इतना बढ़िया नहीं कर पाएगा इस मुकाबले में। जॉशुआ लिटल आपके पास एक इंपॉर्टेंट पिक है, इस प्लेयर को ड्रॉप नहीं कर सकते। चार मुकाबलों में एट उनतीस ओवर्स में विकेट सात, इकोनॉमी तीन की रही पिछले साल। उसके बाद बैरी मैकार्टी आपके पास है, 2019 में भैया तीन मुकाबले खेले थे इसने, ओवर बाईस करवाए थे और विकेट चार चटकाई थी। अगर मैकार्टी खेलता है तो आप इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। केविन ओब्राइन आपके पास है, चार मुकाबलों में रन एक सौ छः, हाईएस्ट स्कोर 51, एवरेज छब्बीस किया, स्ट्राइक रेट यहाँ पर 83, पचास एक बार करा है, जीरो पर एक बार आउट हुआ है, चौके जो है नौ और छक्के जो हैं वो तीन जड़े हैं इसने। केविन ओब्राइन आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन रहने वाला है, केविन ओब्राइन को आप आराम से पिक कर सकते हो। सिमी सिंह आपके पास है, आपको बॉलिंग भी करवा कर दे सकता है सिमी सिंह, बट पिछले साल इसने बॉलिंग नहीं करवाई थी, 2019 में इसने बॉलिंग करवाई थी भैया सिमी सिंह ने। पिछले साल अगर मैं आपको बताऊं सिमी सिंह ने हाँ बॉलिंग करवाई थी भाई, दस विकेट लेकर गया था। सॉरी मैंने सिमी सिंह के यहाँ पर बॉलिंग के stats नहीं लिखे हैं, वो एक बार मैं आप ही के सामने लिख देता हूँ। ओवर इसने करवाया था भैया पैंतीस, तैंतीस पॉइंट पाँच और विकेट जो इसने चटकाई थी वो चटकाई थी दस, सबसे ज़्यादा विकेट इसी ने चटकाई थी। सिमी सिंह आप ड्रॉप नहीं कर सकते हो, सिमी सिंह आपके पास होना ही होना चाहिए। जैक टेक्टर आपके पास है। अब एक चीज़ देखकर चलना भैया, टेक्टर टीम टेक्टर तो ये अलग अलग प्लेयर हैं, ठीक है। जैक टेक्टर चार मुकाबलों में रन 76, हाईएस्ट स्कोर सात का रहा, स्ट्राइक रेट अगर आप देखो तो यहाँ पर 83 की रही। जैक टेक्टर की परफॉर्मेंस ना इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं पिछले साल। ट्रैक्टर की अगर आप बात करो तो आप आराम से इस प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद अगर हम बात करें टीम ट्रैक्टर तीन मुकाबलों में टी ट्वेंटी मुकाबले, क्योंकि टी ट्वेंटी मुकाबले क्योंकि इसने एक मैचेस कभी नहीं खेले, इस क्लब के लिए कभी नहीं खेला है। तीन मैचेस में रन सत्रह, एवरेज जो है आठ की है, ओवर दो, विकेट जीरो। उसके बाद एल टकर की अगर आप बात करोगे चार मुकाबलों में इनिंग तीन, रन यहाँ पर एक सौ अट्ठारह, हाईएस्ट स्कोर एटी थ्री का है, पचास यहाँ पर एक बार जड़ा, चौके जो है वो बारह और भैया छक्के जो हैं यहाँ पर एक जड़े हैं। एल टकर की अगर आप बात करो तो आप बॉलिंग देखोगे इसकी तो भैया ये बॉलिंग नहीं करवाता है, आपको पता ही होगा, आपके लिए बहुत बढ़िया प्लेयर रहने वाला है। नॉर्थ वेस्ट वॉरियर्स की अगर आप बात करो, एंडी मैकब्लाइन आपके पास है कैप्टन, फिर उसके बाद स्टीफन डोनी आपके पास है, स्टेन गिटेक आपके पास है, उसके बाद जी ह्यूम आपके पास है, ग्रैमहम आपके पास है, फिर उसके बाद नेथन मैक्ग्योर आपके पास है, कॉर्नर ऑलप्रेट आपके पास है, विलियम पॉटरफील्ड, उसके बाद अगर आप देखो बी रैंकिंग, फिर उसके बाद डब्ल्यू स्मेल और क्रियाग यंग आपके पास हैं। नॉर्थ वेस्ट वॉरियर के अगर आप प्लेयर्स की बात करो, पिछले दो पिछले साल इसने दो ही दो मुकाबले खेले थे बस, तो एंडी मैकब्लाइन ने ग्यारह रन करे, ओवर नौ और विकेट पाँच। उससे पिछले साल की अगर आप बात करोगे कि भैया नॉर्थ वेस्ट ने क्या मुकाबले खेले और क्या रहा नॉर्थ वेस्ट का, तो चार चार मुकाबले भी खेले पिछले साल प्लेयर्स ने, बट वही वाली बात है कि भैया प्लेयर की परफॉर्मेंस मैकब्लाइन की बॉलिंग में बढ़िया रही थी, दो विकेट चटकाई थी इसने 25 ओवर्स में तीन मुकाबले खेले थे। वैसे बॉलिंग में भी मैकब्लाइन की परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं थी और बैटिंग में भी भैया बैटिंग में 24 रन इसका हाईएस्ट रहा था और रन 41, तो परफॉर्मेंस मैकब्लाइन की इतनी बढ़िया रही नहीं है, एंडी मैकब्लाइन को आप ड्रॉप कर सकते हो। रोज़ एलन आपके पास है भैया, आठ ओवर इसने पिछले साल करवाए, एक विकेट चटकाई, दो मुकाबलों में दस रन करे। उससे पिछले मुकाब पिछले पिछले साल की अगर हम बात करें तो भैया एलन ने आ, खेला था एक मुकाबला उससे पिछले साल भी, बट वही वाली बात है, एक ओवर करवाया था, रन सात करे थे, तो एलन भी इतना बढ़िया है नहीं। डॉफी भैया लैंसियर के लिए खेलता है, बहुत बढ़िया प्लेयर, आप आराम से ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को, इस प्लेयर को आप ड्रॉप मत करना। फिर उसके बाद ऐसे गीतक की अगर हम बात करें तो गीतक ना दूसरी टीम के लिए खेलता है, किस टीम के लिए खेला करता था उसकी अगर हम बात करें तो नॉर्दर्न नाइट्स के लिए खेला करता था। और गीतक अगर आप देखो तो भैया छः मुकाबले खेले थे पिछले पिछले साल, मतलब 2019 में इसने छः मुकाबले खेले थे, रन इतने ज़्यादा नहीं करे थे, बट अगर आप बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो भैया दस विकेट्स इसने चटकाई थी, तो गीतक आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। यूम आपके पास है, यूम अगर आप देखो पिछले साल दो मुकाबले खेले इसने, रन 76 हाईएस्ट स्कोर 36 का एवरेज 36 के स्ट्राइक रेट 67, चौके जड़े हैं वो छः, छक्के जड़े हैं दो, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। उसके बाद अगर हम बात करें ग्रैमम कैनेडी आपके पास है दो मुकाबलों में रन यहाँ पर 48 हाईएस्ट स्कोर 46 का एवरेज 24 स्ट्राइक रेट 80। फिर उसके बाद नेथन मैक्ग्योर आपके पास है दो मैचेस में रन 34 एवरेज 17 की है, स्ट्राइक रेट 57। कॉर्नर आपके पास है, कॉर्नर एक मुकाबले में भैया ओवर छः विकेट दो और इकोनॉमी यहाँ पर पाँच की रही है। कॉर्नर ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है। उससे पिछले साल कॉर्नर की अगर आप बात करोगे तो ऑलफेट ने पिछले साल ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं करी थी, ऑलफेट ने पिछले साल अच्छा ही खेला ही नहीं था, ये खेला ही इस साल है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें विलियम पॉटरफील्ड, पॉटरफील्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है, बट अगर आप देखो पिछले साल इसकी परफॉर्मेंस नहीं रही थी बढ़िया, उससे पिछले साल भी इसने एक ही फिफ्टी करी थी, तीन मुकाबलों में नाइन्टी थ्री रन करे थे।
बॉलिंग के करवाता नहीं है, वो आपको पता ही है। B Rankin can be a good pick, क्योंकि बी रैंकिन ना आपको बढ़िया परफॉर्म कर कर दे सकता है। पिछले से पिछले साल ये खेला नहीं था, इस पिछले साल ये खेला तो इसने ठीक ठाक मतलब एक ही मुकाबले में चार ही ओवर करने को मिले इसे। वैसे उससे पिछले साल में इसने एक विकेट चटकाई थी, वहाँ पर भी एक ही मुकाबला खेलने को मिला था, सात ओवर इसने करे थे। उसका डब्ल्यू स्मेल आपके पास है भैया, दो मुकाबलों में run fifty two, average highest score forty five का रहा है, एवरेज छब्बीस की रही। डब्ल्यू स्मेल ने पिछले मतलब 2019 की अगर हम बात करें 48 रन की पारी खेली थी एक मुकाबले में, आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है। क्रियाग यंग आपके पास है, क्रियाग यंग आपके लिए ना एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। क्यों होने वाला है? पिछले पिछले साल में भैया चार मुकाबलों में पाँच विकेट चटकाई थी और पिछले साल दो नौ एक मुक, दो मुकाबलों में दो विकेट चटकाई, नौ ओवर्स में यहाँ पर दो विकेट लाकर देकर गया है। इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए, आप आराम से ट्राई कर सकते हो। अपडेट आपको मैं telegram पर प्रोवाइड करवा दूंगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। प्लस साथ में My Team11 का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब एक और चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, यहाँ पर जो सबसे बड़ा वाला मतलब जो ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह रुपये का जो आ, कैश बोनस है ना, अगर आप वो ऐड करते हो तो आपको कैश बोनस कितना मिलता है? एक सौ पचपन रुपये, मतलब पंद्रह सौ पचपन रुपये। और अगर आप ये ऐड करते हो तो उसके ऊपर से मैं आपको दो सौ रुपये कैशबैक बोनस देने, मतलब ऊपर से मैं आपको दो सौ रुपये पेटीएम देने वाला हूँ। अगर आप करना चाहते हो ये चीज़, ये चीज़ अगर आप अवेल करना चाहते हो तो भैया सबसे पहले ऐड कर लो इसको यहाँ पर My Team11 पर, फिर उसके बाद वो स्क्रीनशॉट मुझे भेज दो कि मैंने ऐड कर लिया है, मैं आपको तभी के तभी, और नंबर ही भेज देना जहाँ पर पेटीएम में मुझे पेटीएम करना पड़ेगा तो वहाँ पर वो नंबर ही भेज देना। इंस्टाग्राम पर आप आ, कर सकते हो ये चीज़ कि मुझे नंबर भेज देना, मैं वहीं पर आपको प्रोवाइड करवा दूंगा चीज़ें सारी। डब्ल्यू स्मेल की अगर हम बात करें, एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है आपके लिए। अब अब अगर आप देखोगे लियम एल टकर और डब्ल्यू स्मेल दोनों आप ले नहीं सकते हो। टकर की परफॉर्मेंस मैं आपको बता चुका हूँ, टकर पिछले साल ठीक ठाक आपको परफॉर्म कर कर देकर गया था, ऐसा नहीं था कि भैया बहुत बेकार कर कर देकर गया था। तो इस वजह से अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो दोनों प्लेयर्स ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग खेल रहे हो तो टकर के साथ ही जाना। William Porterfield, Andy McBrine, B McCarthy, S Donny, ये डॉनी प्लेयर बहुत ज़्यादा बढ़िया है भैया, इसी टीम के लिए खेला करता था पहले यहाँ पर लाइटनिंग के लिए, बट इस साल चेंज कर दिया है इसने क्लब अपना, तो इस वजह से यहाँ पर आपके लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। जैमी ग्रासी एक न्यू पिक, न्यू एडिशन आया है, अगर इस प्लेयर के stats आपको चाहिए होंगे, अगर ये खेलता है और इस प्लेयर के stats अगर आपको चाहिए होंगे तो मैं आपको telegram पे प्रोवाइड करवा दूंगा। केविन ओब्राइन आपके पास है, सिमी सिंह, फिर उसके बाद जी यूम आपके पास है और जी एस गीतक आपके पास है। गीतक तक के प्लेयर बहुत ज़्यादा बढ़िया है। डॉकरेल अगर खेलता है तो आपके लिए पता है इंटरनेशनल प्लेयर है, इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपको चेंजेस तो करने पड़ेंगे ही पड़ेंगे, तो वो चीज़ आप देखकर चलना। उसके बाद अगर हम बात करें बी रैंकिन आपके पास एक इंपॉर्टेंट रहेगा, पीटर चेज, एंडी मैकब्लाइन को मत रखना, एंडी मैकब्लाइन ने इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं दी है। क्राग यंग आपके पास है, जोशुआ लिटल आपके पास है, प्लेयर्स बहुत ज़्यादा बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं। प्लेइंग इलेवन के बाद ना ज़्यादा बढ़िया आपको टीम देखने को मिलेगी। Simi Singh as a captain एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। एंडी मैकब्लाइन को सबके सब लेकर जा रहे हैं मेरे हिसाब से। डूनी का ऑप्शन आपके पास और भी ज़्यादा बढ़िया रहने वाला है। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर dream11 की टीम डिस्कस करें।
Kevin O'Brien as a captain, vice captaincy Andy McBrine, उसके डब्ल्यू पॉटरफील्ड आपके पास है, ए बेलब्लाइन, फिर उसके जे टक्टर, बी मैकार्टी, फिर उसके डब्ल्यू स्मेल, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो भैया जी डॉकरेल, जी यूम, बी रैंकिंग और पीटर चेस। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, कैप्टनसी दे रखी है पॉटरफील्ड, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर बेलब्लाइन, उसके बाद एल टकर, एस डोनी, उसके बाद यहाँ पर मैकार्टी आपके पास है, केविन ओब्राइन, उसके बाद एस थॉम्सन आपके पास है, एस सिंह, फिर उसके बाद ए मैकब्राइन आपके पास है, क्रियाग यंग आपके पास है और जे गार्थ आपके पास है। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। My Team11 की अगर आप टीम डिस्कस करो तो कैप्टनसी जो दे रखी है वो दे रखी है यहाँ पर अगर आप देखोगे सिमी सिंह, और वाइस कैप्टनसी दे रखी है वो दे रखी है एस डूनी को, फिर उसके बाद W Porterfield, A McBrine, B McCarty, उसके बाद जी डॉकरेल, जी यूम, एस गीतक, उसके बाद अगर आप देखो एल टक्कर, पीटर चेज और यहाँ पर बी रैंकिन। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर। प्लस साथ में ऊपर आई सेक्शन में आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी मुंबई इंडियन और सीएसके की।